दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ऐसे कुछ खास इशारों के बारे में बताऊंगा जो अगर आपको किसी shadishuda aurat से मिल रही है तो समझ लीजिए कि वो shadishuda aurat आपको प्यार करती है, आपको सच्चे दिल से चाहती है। तो दोस्तों, कौन से है वो इशारे, जानने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर एक, कंफर्टेबल महसूस करना। दोस्तों, यह एक बहुत ही खास इशारा है जो कि हर मर्द नज़रअंदाज कर देता है। दोस्तों, जो औरत आपको प्यार करेगी या आपको पसंद करेगी, आपके आसपास रहने से या सिर्फ आपके सामने आ जाने से वो खुद को बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करेगी। उसकी सारी परेशानियां, उसके सारे टेंशन आपको देखते ही गायब हो जाएगी। उनके चेहरे के हाव भाव, उनके नेचर में, उनके व्यवहार में अचानक से एक बदलाव आ जाएगा और वो बदलाव आपको भी महसूस होगा। आप भी उसे साफ साफ देख सकते हो, महसूस कर सकते हो। वो औरत आपके सामने आते ही खुद को बहुत आरामदेह महसूस करेगी और ये सबसे ख़ास और सबसे अलग इशारा है कि वो औरत आपसे प्यार करती है। नंबर दो, जब वो आपके साथ हो तो खिल उठेगी। दोस्तों, कोई shadishuda aurat अगर आपसे प्यार करती है, आपको पसंद करती है, तो आपको देखते ही या आपके आसपास होने से या आपके साथ मुलाकात होते ही वो खिल उठेगी, उनका चेहरा रोशन हो जाएगा। दोस्तों, औरत का चेहरा सब कह जाता है, बस आपको समझ में आनी चाहिए। औरत कभी इस बात को छुपा ही नहीं सकती, चाहे कुछ भी हो जाए। औरत जब किसी से मोहब्बत करती है, जब किसी को पसंद करती है, तो ये बात वो किसी भी हाल में छुपा ही नहीं सकती। उनकी आंखें, उनकी मुस्कुराहट और उनका चेहरा इस बात को बयां कर देता है। नंबर तीन, जब औरत आपकी बातें सुनने या मानने लगे। दोस्तों, shadishuda aurat अगर आपकी बातें गौर से सुने, आपकी बातें मानने लगे, आपकी पसंद और नापसंद के हिसाब से खुद को बदलने लगे, जो इसका तो इसका मतलब ये है कि वो आपको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना चुकी है। और ये तभी मुमकिन है जब आप उसे वक्त दें, उनका ख्याल रखें, उनकी केयर करें। नंबर चार, आपकी खुशी के लिए अपनी ख्वाहिशों की कुर्बानी देना। दोस्तों, अपनी ख्वाहिशों की कुर्बानी हर कोई हर किसी के लिए नहीं देता। अगर कोई shadishuda aurat आपकी खुशी के लिए अपनी ख्वाहिशों को कुर्बान करे तो समझ लीजिए इसका मतलब ये है कि वो आपसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करती हैं। नंबर पाँच, हर मुसीबत में आपका साथ देना। दोस्तों, प्यार करने वाली औरत की एक ख़ास पहचान ये भी होती है कि वो मुसीबत में आपका साथ दे। जैसे कि आप किसी छोटे बड़े मुसीबत में हो तब वो आपको छोड़कर ना जाए, आपका आखिरी तक साथ दे। इसका मतलब होता है कि वो आपको दिल से पसंद या प्यार करती हैं। नंबर छः, जब वो आपको ऐसी सलाह दे जो कि आपको फ़ायदा दे। अगर आप कोई प्रॉब्लम में हो तो वो आपको ऐसी सलाह देगी जिससे उस प्रॉब्लम का हल निकलेगा। वो आपको कभी गलत गाइड नहीं करेगी और आपका ख्याल ऐसे रखेगी जैसे कि आप उनके लिए ख़ास हो, उनके लिए स्पेशल हो। नंबर सात, आपको खोने के बाद से डर जाएगी। दोस्तों, अगर वो आपसे ये सुनने की आप कहीं चले जाओगे या छोड़ दोगे तो वो तड़प उठेगी, उनकी साँसें रुकने लगेगी, वो बेचैन हो जाएगी, आपको जाने के लिए रोकेगी, आपको रोकने के लिए बहाने बनाएगी। तो आप समझ जाए कि वो आपको देखे बिना नहीं रह सकती, आपको देखे बगैर बेचैन हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी वो कुछ खास इशारे जो अगर आपको किसी shadishuda aurat से मिलने लगे तो समझ जाइए कि वो औरत आपको सच्चे दिल से प्यार करती है और आपको खोना नहीं चाहती है।